हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है एसोल सॉल्यूशन। मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे समानता के प्रकार की। सो गाइस, आज की नई वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो मास्टर ऑफ पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट हैं। इसके अलावा वो एस के, एन सी वेब के या फिर देश की किसी भी रेगुलर कॉलेज या फिर कॉरेस्पॉन्डेंस यानी ओपन की यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं। अगर उन लोगों को ग्रेजुएशन में या पोस्ट ग्रेजुएशन में समानता के प्रकार या समानता के आयाम को पढ़ना है तो भाई आज की नई वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास में राजनीतिक सिद्धांत का विषय है तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के एग्जाम के लिए। चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए आज की अपनी इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर हम डिटेल वाइज आप लोगों के समानता के चारों के चारों पहलू या चारों के चारों प्रकार के बारे में बात करेंगे। और इस क्वेश्चन के बारे में आप लोगों को मैं पहले ही बता दूं कि ये आपके समानता के आयाम में भी हेल्प करेगा। समानता के तीन आयाम, राजनीतिक आयाम, सामाजिक आयाम और आर्थिक आयाम, ये तीनों आयाम होते हैं, तो वो भी आपको इसी क्वेश्चन में पता चल जाएगा। और साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को समानता के प्रकार भी पता चल जाएंगे। सो स्टूडेंट, सबसे पहला राजनीतिक समानता, इसका मतलब सिंपल सा आप लोगों के लिए ये है कि भाई हम एक एग्जाम्पल से स्टार्टिंग से समझेंगे कि भाई अगर हम लोग ये कहें आप लोगों को कि भाई बच्चों को मताधिकार ना दिया जाए तो इसमें आप हमारी बात का अपोज नहीं करोगे, क्योंकि आप सबको पता है कि बच्चों में सूझबूझ या परिपक्वता उनकी कमी होती है, वे सामाजिक और राजनीतिक विषयों में अधिक निर्णय नहीं ले पाते, उनको इतनी उनकी तार्किक क्षमता नहीं होती कि वो ये समझ सकें, यानी बच्चों को हम राजनीतिक मताधिकार नहीं दे सकते। परंतु अगर हम बात करें कि समाज में उन्हीं व्यक्ति को सिर्फ राजनीति का अधिकार हो या फिर राजनीतिक अधिकार हो, जिनके पास में अच्छी खासी संपत्ति हो या फिर समाज में जो अभिजन है, जो समाज में जिनकी अच्छी स्थिति है, तो बाकी अन्य वर्गों के साथ अन्याय होगा, जैसा कि पहले के समय में हुआ करता था। तो अब आपके मन में फिर ये प्रश्न आएगा तो भाई मताधिकार किनको मिलना चाहिए? तो भाई मताधिकार की बात अगर हम करें तो भाई राजनीतिक समानता का मतलब सिंपल सा ये है कि भाई हम एक एग्जाम्पल से और भी समझेंगे कि भाई हर एक वर्ग के समाज के जो लोग हैं उसमें महिलाएं, पुरुष, साथ ही साथ जो आपके तृतीय जेंडर के लोग होते हैं उनको जाति, धर्म, लिंग, भाषा या फिर उन लोगों से जन्म स्थान आदि के आधार पर भेदभाव करना एक निषेध है। पहले अगर हम एग्जाम्पल लें तो ब्रिटेन, अमेरिका, फ्रांस या अन्य देशों में केवल बड़े-बड़े जमींदार, मकान मालिक अथवा जो मिल मालिक होते थे उनको ही क्या था, वोटिंग राइट प्राप्त था। उसमें महिलाओं को मताधिकार हासिल करने में काफ़ी लंबा आंदोलन करना पड़ा है और उन्हें काफ़ी लंबे समय बाद में मताधिकार प्राप्त हुआ है। इसके साथ साथ हम एक चीज़ और देखते हैं, राजनीतिक समानता का मतलब ये नहीं होता कि भाई हर एक नागरिक को समान अधिकार मिलना चाहिए। यानी हम देखें तो अपराधियों को पागलों को, बच्चों को, दिवालियों को और साथ ही साथ इसमें एक नाम और आप ऐड कर सकते हो, विदेशियों को, उन सभी को मताधिकार नहीं मिलना चाहिए। महिलाओं को पुरुषों के समान राजनीतिक उपलब्ध हो, हमें इस ओर में काम करना चाहिए, स्पेशली भारत में। लिंग, जाति, धन, इस आधार पे हम मताधिकार से लोगों को वंचित नहीं रख सकते। राजनीतिक समानता का एक अन्य पहलू ये भी है कि भाई प्रत्येक नागरिकों को चुने जाने और सरकारी प्राप्त पद जो है उसे प्राप्त करने का अधिकार होना चाहिए। सिर्फ ये नहीं कि लोगों को मत देने का अधिकार मिल जाए, सबकी वोट की कीमत बराबर हो, ऐसा नहीं कि भाई वो अगर योग्यता रखते हैं तो वो भी चुनाव में चुने जाएं, वो भी उम्मीदवार के तौर पे खड़े हो सकते हैं और कोई भी सरकारी जो पद है उस पर वो अगर योग्यता रखते हैं, अगर वो एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं तो उस पर वो बैठ भी सकते हैं। अब इसी विषय में जो बेंथम है वो कहते हैं कि भाई देश में यदि अधिक कुलीन तंत्र है तो थोड़े से लोगों ही प्रशासन में भाग ले सकेंगे, परंतु यदि लोकतंत्र है तो समाज में अधिकांश लोगों की भलाई होगी और समाज में हर एक व्यक्ति क्या करेगा, सत्ता के अंदर अपनी भागीदारी को निभा पाएगा। वास्तव में राजतंत्र और कुलीन तंत्र वो इन दोनों के विरुद्ध थे। वह लोकतांत्रिक गणराज्य यानी लोकतंत्र को सर्वश्रेष्ठ प्रणाली मानते हैं। उनका कहना है बेंथम का कि लोकतंत्र जो है वो समाज के लिए बाकी प्रशासनिक व्यवस्थाओं से अच्छा होता है, क्योंकि ये समाज में सभी लोगों को अपनी भागीदारी निभाने का एक अवसर या मौका देता है। राजनीतिक समानता की बात करें, अगर नहीं है समाज में तो उसके बिना लोकतंत्र स्थापित नहीं हो सकता। लोकतंत्र अगर आप लोगों को स्थापित करना है तो उसके लिए आप लोगों को राजनीतिक समानता लानी ही होगी। लोगों के वोट की कीमत बराबर होनी चाहिए और साथ ही साथ एक सफल लोकतंत्र जब ही होगा जब निष्पक्ष होकर लोग अपनी इच्छा अनुसार अपने वोट्स को दे पाएंगे। सेकंड टाइप के बारे में बात करेंगे, नागरिक अथवा कानूनी समानता। नागरिक समानता का अर्थ है कि भाई कानून के समक्ष सभी लोग समान हैं। एक अंग्रेजी विद्वान है जिनका नाम है हॉबहाउस, उनका क्या कहना है, उन्होंने कहा है कि भाई कानूनी समानता मौलिक अधिकारों और मौलिक कर्तव्य की समानता के नाम से पुकारा जाता है। यानी कानूनी समानता का मतलब यह है कि सभी के लिए एक समान कानून रहेंगे और सभी के लिए एक समान कर्तव्य भी रहेंगे, चाहे कोई व्यक्ति धनी हो, निर्धन हो, उच्च पद पे हो, छोटे पद पे हो, स्त्री हो, पुरुष हो, काला हो, गोरा हो, सबकी रक्षा करने का समानता का सिद्धांत है। यानी सभी को एक बराबर अधिकार मिलने चाहिए, तभी नागरिक समान माने जाएंगे। हॉबहाउस ने अपने शब्दों में ये कहा है कि अगर मानव की हत्या है तो हत्या के मामले में हमें ये नहीं देखना चाहिए कि हत्यारा जो है वो व्यक्ति, जिस व्यक्ति की उसने हत्या करी है वो उस व्यक्ति का था, जानकार था, जानकार नहीं था। दूसरी बात, हत्यारा उच्च जाति का है, पिछड़ी जाति का है, हत्यारा जो है बड़े पद का है, नीचे पद का है, है ना। तो ऐसा हमें नहीं देखना चाहिए, वह स्त्री या पुरुष है, वह विदेशी है या नागरिक है। हमें क्या है, हत्यारे को दंड देते समय किसी भी व्यक्ति के लिए कोई मूल्य नहीं है, जो एक सामान्य व्यक्ति को उसको समझा जाए और उसी हिसाब से उसे क्या किया जाए, दंड दिया जाए।
जो बात जीवन या शरीर की समान रक्षा का संबंध में लागू होता है, वही सभी के लिए होना चाहिए। अच्छा तो आपको ये टाइप्स पता चल गया कानूनी समानता के बारे में। अब हम बात करेंगे सामाजिक समानता के बारे में। तो सामाजिक समानता क्या है? सामाजिक समानता का एक महत्वपूर्ण पहलू यह है कि भाई सामाजिक समानता वास्तव में समानता का सिद्धांत का सबसे प्राथमिक स्थान है इसका। जिस युग में राजनीतिक समानता अथवा लोकतंत्र की चर्चा नहीं की जाती, उस युग में भी ऐसे आचार्य या समाज सुधारक पैदा हुए जिन्होंने सामाजिक समानता का पाठ पढ़ाया। यानी भारत के संदर्भ में, भारत के अलावा दूसरे देशों के संदर्भ में भी बात करें, जैसे भारत में कबीर है, दादू है, नानक है, इन्होंने क्या किया, धर्मों की निंदा करी थी और जात पात से ऊपर उठने के लिए मानव मात्र की सामाजिक समानता की इन्होंने बात करी थी। इन्होंने जात पात को व्यर्थ बताया था। अस्पृश्यता यानी जो जो छुआछूत है उनको भी इन्होंने अपमान करने वाला शब्द बताया था, या फिर मनुष्यों के लिए अपमानजनक एक स्थिति का वर्णन किया इन्होंने। उन्होंने कहा कि भाई किसी भी व्यक्ति के लिए धर्म और तीर्थ इतना आवश्यक नहीं है जितना मनुष्य के लिए सामाजिक समानता या सामाजिक रूप से उसके साथ भेदभाव ना हो, ये ज़रूरी है। आधुनिक युग में समानता और स्वतंत्रता कई देशों के ऐसे नेता रहे हैं, जैसे भारत के संदर्भ में गांधी और नेता गांधी जो है और अंबेडकर जो है, इन दोनों ने जात पात को ख़त्म करके सामाजिक समानता लाने की काफ़ी प्रयास करे। अंबेडकर जी की एक पुस्तक थी जिनका अगर आप आपने अगर पढ़ी होगी या सुना होगा तो आप लोगों को पता होगा कि उनकी पुस्तक थी जाति संस्था का उन्मूलन किया उन्होंने अपनी पुस्तकों में, और साथ ही साथ उन्होंने क्या किया है, समाज सुधारक के रूप में भी कार्य किया है। सामाजिक समानता के अंतर्गत मुख्य रूप से ये बाधाएं आती है कि उसमें जाति, वंश, मजहब, इस आधार पर किसी भी व्यक्ति से कोई भी पक्षपात नहीं किया जाएगा। भारतीय संविधान में यह घोषणा की गई है कि सभी नागरिकों के लिए सार्वजनिक भोजनालयों पे, होटलों पर, दुकानों पर, मनोरंजन के स्थानों पर, तालाब पर, कुओं पर, भाई किसी भी व्यक्ति को उसके धर्म, जाति, लिंग, भाषा इस आधार से उसको भेदभाव नहीं किया जाएगा। और साथ ही साथ जो छुआछूत है उसको भी क्या किया है, उसमें भी प्रतिबंध लगाने की बात करी है इन्होंने। इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो सबसे पहला काम तो इन्होंने ये किया है। दूसरी चीज़ आप लोगों को ये याद रखनी है कि जो स्त्री है, स्त्रियों को पुरुषों की अपेक्षा कम अधिकार प्राप्त होंगे, ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ ऐसा सामाजिक व्यवस्था पर बल दिया जाएगा जिसमें जो है अंतरजातीय विवाह के बीच में आदान प्रदान का बढ़ावा मिले। यानी हम देखते हैं जात पात की सबसे पहली कड़ी विवाह होती है। विवाह करने टाइम लोग बाग जात पात ये सब देखते हैं, तो ये भेदभाव का सबसे पहला जो प्रकार है वो विवाह से स्टार्ट होता है। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, विभिन्न जातियों के विभिन्न सामाजिक आदान प्रदान या फिर हम कह सकते हैं समुदाय के बीच में वैवाहिक संबंध स्थापित हो सकते हैं। प्रत्येक समुदाय अपनी भाषा, लिपि, संस्कृति को उसे बनाए रखने का उसे अधिकार होगा और साथ ही साथ भारतीय क्षेत्रीय विविधता के कारण इसे भारत में बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। अब हम बात करेंगे अपने चौथे और आखिरी प्रकार के बारे में। सामाजिक समानता हमने कंप्लीट कर लिया, अब हम बात करेंगे आर्थिक समानता की। तो भाई आर्थिक समानता का ये अर्थ लगाना बहुत गलत है कि सभी व्यक्ति के साथ एक समान व्यवहार हो और सभी व्यक्ति को एक समान वेतन दिया जाए, सभी व्यक्ति को समान समान पुरस्कार मिले, तो ये असंभव है और ये आर्थिक रूप से अन्याय को बढ़ावा देगा। एक साधारण व्यक्ति और एक जो जज है उसकी वेतन में अंतर होना स्वाभाविक है। चीन और क्यूबा में भी, साम्यवादी देशों में भी जो बहुत वेतन क्रम मौजूद है, जो ज़्यादा मेहनत करता है उसे अत्यधिक, यानी जो ज़्यादा उत्पादन करता है उसे अत्यधिक वेतन दिया जाता है। तो हम ये चीज़ देखते हैं कि भाई समाजवाद भी इस चीज़ को कंसीडर करता है कि अधिक मेहनत करने वालों को अधिक वेतन मिलना चाहिए। अब बात करेंगे हम आर्थिक आर्थिक समानता के पहलू के बारे में। तो भाई आर्थिक समानता का सबसे पहले पहलू ये है, आप हेडिंग मत बनाना, ये गलत कर लेना आप इसको, ये वाला हेडिंग बनाना। इसमें आर्थिक विषमताएं कम होनी चाहिए, सबसे पहली बात आर्थिक विषमताएं कम होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है कि भाई ये नहीं होना चाहिए कि एक वर्ग के पास खूब सारी संपत्ति हो और दूसरा वर्ग जो है वो दरिद्र बना रहे। लास्की के मत अनुसार किसी भी व्यक्ति के पास संपत्ति जो है, संपत्ति की मात्रा इतनी अधिक ना हो कि देश की जो राजनीतिक है, सांस्कृतिक है या न्यायपालिका पूरी तरीके से उस पर हावी हो जाए। इसीलिए धन संपदा का वितरण अधिक से अधिक होना चाहिए और सभी लोगों में क्या होना चाहिए, समान रूप से वितरण हो तो समाज में ना तो क्राइम होंगे और ना ही समाज में इतना ज़्यादा भेदभाव होगा। समाज ज़्यादा से ज़्यादा सुखी रहेगा और अधिकतम जो अमीर और गरीब का जो रेखा है, जो उनके बीच में अंतर है, वो अंतर भी समाप्त हो जाएगा। इसके बाद में सेकंड पॉइंट है कि भाई प्रत्येक व्यक्ति की कम से कम न्यूनतम जो आवश्यकता है वो पूर्ति होनी चाहिए। जब तक प्रत्येक व्यक्ति को भोजन, वस्त्र या फिर आवास की सुविधाएं ये सब उपलब्ध नहीं होगी, कोई भी व्यक्ति जो है वो उन्नति नहीं कर सकता, ना ही वो अपना जीवन का आर्थिक विकास करता कर सकता है। आर्थिक समानता के सिद्धांत का तकाजा यह है कि सभी व्यक्ति को रोजगार के उचित अवसर मिले। इसके साथ साथ जो भी ऐसे हैं, बेरोजगार हैं, बुढ़ापे, अंग भंग या फिर ऐसी स्थिति में है, उनके लिए सामाजिक सुरक्षा हमें ज़रूर करना चाहिए। उनके परिवार की स्थिति को सुधारने के लिए हमें समय समय पर काम करने चाहिए। समान कार्य के लिए समान वेतन मिलना चाहिए। ये एक महत्वपूर्ण समानता का पहलू है कि एक जैसे लोग जो अगर एक जैसा कार्य करते हैं तो उन्हें एक जैसी सैलरी दी जाए। स्त्री पुरुष के बीच में या फिर मजदूरों के बीच में वेतन मामले की भेदभाव नहीं होनी चाहिए। एक जैसे कार्य के लिए एक जैसा वेतन दिया जाना चाहिए अगर उन्होंने एक जैसी मेहनत का कार्य किया है। इसके अलावा अगला पॉइंट है, कठिन, अरुचिकर या जोखिम भरे जो व्यक्ति काम करते हैं उनको अधिक सैलरी दी जाए तो भी न्याय होगा। क्यों? क्योंकि वो उनकी रुचि या जोखिम भरा काम कर रहे हैं, ऐसा काम कर रहे हैं तो भाई उनको मुआवजा दिया जाए ताकि वो अगर जोखिम भरा काम कर रहे हैं तो उसकी उनकी जान भी जा सकती है, तो उसे अधिक सैलरी दी जाए। तो ये भी समानता के सिद्धांत को बढ़ावा देगा, क्योंकि उसके बाद उसके परिवार की देखरेख कौन करेगा।
अगला पॉइंट है मार्क्सवादी और समाजवादी और उदारवादी, उन्होंने आर्थिक समानता लाने के लिए कई उपाय अपने अपने तरीके से सुझाए हैं। मार्क्सवाद कहता है कि भाई अगर हम पूंजीवादी संस्थाओं को ध्वस्त कर दें, पूंजीवादी संस्थाओं को ख़त्म कर दें, तो समाज में सर्वहारा वर्ग की तानाशाही आ जाएगी और समाज में समानता आ सकती है। तो ये मार्क्सवादी लोग ये कहते हैं। दूसरी ओर जो लोकतंत्र या समाजवादी कहते हैं वो लोग क्या कहते हैं, वो कहते हैं संसदीय लोकतंत्र होना चाहिए और इसके बाद में जब लोग खुद चुन के जाएंगे, अपने हाथ में उनके संसाधन होंगे और उनका विकास, विकास के रूप में वो उनको यूज़ कर सकेंगे, तभी धीरे-धीरे समाज में बेरोज़गारी ख़त्म होगी, है ना, और धीरे-धीरे लोगों की स्थिति सुधरनी शुरू हो जाएगी। इसके अलावा उदारवादी जो लोग हैं उनका क्या कहना है कि बाज़ार जो है वो मार्केट फ्री होना चाहिए, फ्री मार्केट होना चाहिए, मार्केट जो है इकोनॉमी के रूप में फ्री होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपनी वस्तुओं को खरीद सकें, बेच सकें और सरकार क्या करे, लोगों के सिर्फ उनके जीवन रक्षा, उनके शासन प्रबंधन और उनके जन कल्याण के लिए कार्य करे। मार्केट जब ज़्यादा से ज़्यादा प्रतिस्पर्धा मार्केट में होगी तभी व्यक्ति को सस्ता से सस्ता सामान उपलब्ध होगा और व्यक्ति अधिक से अधिक उससे लाभ भी कमा सकेगा और इस तरीके से समाज में न्याय स्थापित होगा। तो भाई और इस, इस तरीके से समाज में जो है समानता को भी बढ़ावा मिलेगा। सो गाइस ये वीडियो थी आज आप सभी के लिए। मुझे ऐसा लगता है आप सभी को समानता के प्रकार और समानता के आयाम बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ चुके होंगे। और आज की इस नई वीडियो से अगर आप लोगों को कोई भी वैल्यू मिली हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। साथ ही साथ आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसे देखिए, फॉलो कीजिए और हमें सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।